नमस्कार, इजी आयरुवेद में आपका स्वागत है। आज का सवाल है, क्या बवासीर से पीडित लोगों के लिए जिमिकंद लाबदायक है। चिकित्सी प्रहेजनों के लिए आहार में इसका उपयोग कैसे किया जा सकता है। इस प्रश्ण पर डॉक्र सुदर्शन केहते हैं, जिमिकंद एक आयरुवेदिक जड़ी बूटी है, जिसके बहुत सारे स्वास्त लाब है। इसका वानस्पतिक नाम अमर्फोफॉलर्स पैनिफोलियस है और यह एरेसीय परिवार से संबन्दित है। अमर्फोफॉलर्स का उपियोग विबिन रोगों के लिए कई आयरुवेदिक दवाएं जैसे सूरन वटका, सूरन अवलेल, बहुशाल गुड, अर्शाद्न वटी आदे में उपियोग होता है। बोजन कुतुहुलम ग्रंद के अनुसार जिमिकंद स्वाद में तीका और शक्ती में गरं होता है। यह पाचन को बड़ावा देता है और वात संबन्दे विकारों को दूर करता है। सवाल यह है कि क्या बवासिर से पीडित लोगों के लिए जिमिकंद अच्चा है या नहीं। बावप्रकाश ग्रंद में आचारी बावमिश्र जिमिकंद के गुडों का वर्णन करते हुए कहते हैं। विशेशा दर्शस्य पत्यह तलीह गुल्म विनाशनाह इसका अर्थ यह है कि जिमिकंद ववासिर तिली विकार और पेट के ट्यूमर को टीक करता है। पवासिर का इलाज जिमिकंद के विशेश प्रबाव के रूप में किया जाता है। इसका उपयोग आहार में विविन रूपों में किया जा सकता है। चिकित से ये प्रयजनों के लिए इसे काटा जा सकता है, तोड़ी देर के लिए चाश में डुबा कर सुखाया जाता है, फिर इसके स्लाइस को तिल के पौडर, हिंग, जीरा और सेना नमक के गोल में डुबोया जाता है, स्लाइस को तेल या गी में तला जाता है और इसका किया जा सकता है सामबार सब्जी पकी हुई सब्जी का सलाद आधी तयार करने के लिए जिमिकन को अन्य सामागरी के साथ पकाया जाता है अमर्फफोलस पाइनिफोलियस पर एक फाइटो फार्माकोलाचिकल समेक्षा पर एक्षोद अधेयन किया गया है इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद आयरुवेद के और रहसियों को जानने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाईए आयरुवेद के बारे में अधिक जानकारी पाने की इच्चा है तो अंग्रेजी में हमारे साथाहिक ऑनलाइन कक्षावों में शामिल होने के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर भेट कर सकते हैं अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं नमस्कार